नमस्कार तुलाराशी बालो, स्वागत त्याब शभी का हमारे यूट्यूब चैनल में तुलाराशी बालो, मित्रों कैसे हैं आप शब? उम्मिद करती हैं, आप शब बहुत अच्छे होंगे, श्वस्त होंगे तुलाराशी बालो, अगले इन 24 घंटे में आपकी किश्मत की नई चाल देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे जी हाँ तुलाराशी बालो, घर के शारे खिड की दर्वाजी बंद करके देखना क्योंकि तुलाराशी बालो, ऐसा वीडियो बार बार नहीं बनता है जी हाँ तुलाराशी बालो, घर के किसी कोने में बैठकर चुपचाप एकांत में वीडियो देखना तभी आप शभी बातों को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे और इन सभी का अच्छे से लाब उठा पाएंगे क्योंकि तुलाराशी बालो, आज की यह वीडियो कुछ अलग शाट्वाफिक पर होने बाला है अगर आप इन्हें शुरू शे लेकर अंत तक देख लेंगे और सभी बातों को कान लगा कर ध्यान से सुन लेंगे तुलाराशी बालो, इस बात की गैरंटी हम लेते हैं कि आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने से कोई नहीं रोप पाएगा जी हाँ तुलाराशी बालो, चमय आ चुका है आपको भी अपना जलबा दिखाने का जी हाँ दोस्तों, अब आपकी किश्मत ऐसी उडान भरेगी जिसे देखने के बाद आपके दुश्मन दात निपोरते रह जाएंगे जी हाँ, यूँ समझ लिजिये कि आपका किश्मत रोकेट की तरह उड़ेगा जी हाँ दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दें कि जिस समय का आपको बहुत दिनों से इंतजार धा, जिस समय का आप प्रतिक्षा करती आ रहे थी, वो समय अब आ चुका है जी हाँ, दोस्तों, शभलता की आप बहुत करीब आ चुके हैं, बस थोड़ा सा और सबर किजिये, फिर देखिये शभलता कैसे आपकी कदम चुमती है दोस्तों, आज की यहाँ संपूर वीडियो आपके चंदर राशी पर आधारी थे, इन्हें आप शुरूर से लेकर अन्त तक देखियेगा लेकिन उश्य पहले माता रानी जी के जो भी सच्चे भक्त हैं, एक शाथ मिलकर वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्ष में जै माता दी लिखना मत भूलियेगा और साथी साथ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और शाथी बेल आइकन को भी दबा दें इससे दोस्तों आपको अपने जीवन के शवी प्रकार की जानकारियों शमय समय से मिल सके तो आईए दोस्तों बात करती हैं तो लाराशी बालो, आज आपकी किसमत समर जाएगी जी हाँ, भागी का शाथ मिलेगा, महतपूर सफलता मिलेगी कारिक शित्र में चली आरही समस्याएद दूर होंगे अच्छे लाब के योग मनेंगे जी हाँ, दोस्तों, भागी आपका शाथ निभा रहा है तकरीबन 81 प्रतिशत कुछ ऐसे कारी पूरे होंगे, जो काफी दिनोंशे अधूरे पड़े थी पैंडिंग पड़े कारियों को आज आप पूरा कर सकती है जी हाँ, दोस्तों, धन लाब की योग बन रहे है मालक्ष्मी जी की करपाद रिष्टी आपके उपर पढ़ने वाली है रुका हुआ, फशा हुआ धन मिलेगा आज के दिन धन की इस्तधी काफी अच्छी रहने बाली है कारोबार में विशेश लाब होगा आज आप कोई महत्पुण काम शुरू कर सकती है जी हाँ, दिन बहुत बढ़िया है भागी आपका शाथ मिलेगा जी हाँ, दोस्तों, व्यापारियों के लिए आज का दिन काफी अच्छा रहेगा और सबसे अच्छी बात यहाँ है कि आज का दिन जो है महनत में भी आपको बड़ी सफलता मिल जकती है जी हाँ, थोड़ा सा भी महनत करेंगे तो आपको वहाँ पर बड़ी सफलता देखने को मिल जाएगी जी हाँ, दोस्तों, आज आप महनत करती रहें महनत से पीछे मत हटना क्योंकि दोस्तों, महनत ही एक ऐसा चीज है जिससे आप अपने शभी सपने पूरे कर सकती हैं जी हाँ, दोस्तों, और एक बात हमेशा याद रखना शपने उनके पूरे नहीं होते हैं जिनके बाग बड़े होते हैं शपने उनके पूरे होते हैं जो अपने जिद पर अड़े होते हैं इसलिए थोड़ा जिद्दी पन होना भी जरूरी है आप जो भी काम करने में अपने मन में ठान लेंगे उसे आज पूरा करके ही दम लेंगे जी हाँ, चाहे कुछ भी हो जाए और आपकी यही रविया आपको शफलता के बहुत करीब लेकर जासुकी है खुद पर विश्वास रखें और महनत करते रहें आपको वो सभी चीजे मिले की जिनकी आप लंबे शमे से कलपना करती आ रही है जी हाँ दोस्तों, इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी देखिए दोस्तों, आपको आज खुद का है सिंतन करना है आपके जीवन में इस समय सब कुछ सही चल रहा है फिर भी आपको एक प्रकार की वेचैनी महसूस हो रही है जिससे आप व्यक्त नहीं कर पा रहे है जी हाँ दोस्तों, इसका एक मात्र समाधान यहा है कि आप खुद के बारे में शांत दिमाग से सोचे जिससे आपको अपने इस्ततियों को बहतर तरीकेशे देखने में मदद मिलेगी जी हाँ, और आप सही समाधान भी खोजबाएंगे इसके उपरांत, आपको किसी भी मैदान में बिना सोचे समझे कुद पढ़ने की बजहर्शी आज सभी पहलों के बारे में शंबेदन सील होकर अपने दिमाग को शंतुलित करके जो सोचना होगा आपके लिए फंसासी का समय है, आपके लिए यह समय रोमैंश और मज़े करने का समय है जी हाँ दोस्तों, अगर आप रोमैंस में अपनी कल्पना का प्रियोग करेंगे तो बहुत अच्छे परणा मिलेंगे लेकिन दोस्तों, अपनी कल्पना को रोमैंस तक ही सिमित रखें आफिश में आपको इससे अच्छे लेकिन बेहद आकरसक अफशर आज आपके लिए खुलने की संभावना है जी हाँ रोस्तों उसके लिए आज आप तैयार रहें लेकिन आपको उसमें समय जादा नहीं लगाना है समय की बरबादी करेंगे तो वो मौका आपके हाद से निकल सकती है निरनायक या अचल समपती के कारोबार में निवेश करने वाले लावदायक शिद हो सकता है हाला कि अगर आप शमय पर निरनायक कारवाही करती हैं तब ही आपको लाग मिलेगा जी हाँ अगर आप शमय बरबाद करेंगे तो अबशर आज आपकी हाथ से निकल जाएंगे शंपती से सम्मंधित रिण भी आज आपकी मनजूर होने की पूरी समभावना बन रही है जी हाँ दोस्तों देखी दोस्तों आज ग्रहों के स्थती आपको बहुत अधिक समाजिक होने को कह रही है आप दूसरों से बादचीत के माध्यमशी अपनी जीवन शैली को और केरियर में बदलाव लाना चाहती हैं जो कुछ आपने सोचा है वो सब करने की कोशिश करें जी हाँ आज आप जो भी करना चाहती हैं उश पर अच्छे से ध्यान केंद्रित कर सकती हैं बस अपना ध्यान रखें कि अपनी शमता से अधिक जिम्मदारी नहीं लेना है नहीं तो दोस्तों आपके लिए दिक्कत हो शकता है इसके उपरांथ आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो शमय होंगी आज आपको आलस सब महसूस होगा लेकिन ये बिलकुल शुभाविक है क्योंकि आप पिसले कई दिनों शी बहुत ही तेज गती से काम करती आ रहे हैं आपको अपनी टांगों में थोड़ा बहुत अधिक खिसाव या दर्द महसूस हो शकता है जी हाँ ये सब अत्यादिक भाग दोड़ कर नतीजा है इसलिए आज अपनी शक्ति को वापश लाने के लिए खुब शारा आराम करें और अच्छा खाना खाएं तो ये आपके लिए बहतर होंगी और इससे आपको इन समस्याओं से भी छोड़कार मिलेगा देखिए दोस्तों बिरोधावाशी गरहों की वजह से आज आप विपरित दिशा में दा सकते हैं जी हाँ दोस्तों आप एक निरनायक जो है निरनाय लेना चाहती हैं लेकिन आप काफी शतर्क हैं और किसी भी तरह का और शंतुलन नहीं चाहती हैं इन बिरोधावाशी प्रभावं के कारण आपका प्यार का जीवन काफी दिल्चस्प हो जाएगा और इन सबसे आपको अपने जीवन शाथी अपने रिस्तों पर एक शबक मिलेगा जो की आपको भविशी के लिए योजना बनाने में मददगार शवित होगा जी हाँ दोस्तों इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगे आपके दिमचरिया के लिए जो समय होंगे आप शफलता पुरभक अपने रश्टनात्मक कारियों को खत्म करने में शक्षम रहेंगे और इस जस्न को मनाने के लिए आप एक पार्टी की मिजबाने की योजना ही बना शक्ति हैं और जिर्हों ने भी इस यात्रा को आप शमर्थन किया है उन्हें अपने विरोधियों को भी शमारों में आमंत्रित करें और अपनी जो है कमाई और खर्च के बीच शंतुलन बनाने के लिए भी प्रयाश करते रहें ये आप के लिए बहतर रहेंगे जी हां कही नहीं खर्चे आप कुछ ज्यादा कर रहे हैं खर्चों में आपको थोड़ा सा कंट्रोल डखना ही होगा तबी आगे चल कर आप कुछ धन बचत कर पाएंगे जी हां दोस्तों शमे कुछ ऐसा रहने वाला है इस समय का आप लाब उठाएं अगर जानकारियां आपको दूर करियेगा धन्यवाद दिन आपका शुग हो